आप भी सर्च कर रहे हैं बेस स्क्रीन रिकॉर्डर के लिए आपको अपनी PC स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है वो भी हाई डिफिनेशन कॉलिटी में यूटूब क्रियेटर जैसे करते हैं ऐसे तो देखा जाए तो बहुत सारी ऐसी ऑनलाइन आपको सॉफ्टर मिल जाते हैं स्क वीडियो आप भी रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने यूटूब वीडियो के लिए अपने प्रोजेक्स के लिए अपने साइमेंट के लिए तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं सुलेस्ट बिगेंड अगर अगर आप इस सॉफ्टर को ओपेंड करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके साइब आपको मिलेगा अभी मैं इसी सॉफ्टर से अपने स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर रहा हूं जैसे की आप देख सकते हैं फ्रेंग से यहां पे सिंपल यहां पर यहां पर उप्शन होता है इस सॉफ्टर में उपर लेफ्ट साइट कॉर्णर पे रिकॉर्ड प सेलेक्ट कर सकते हैं लेफ साइड में आपको डिरेशन पता चलता रहेगा कि इतनी आप वीडियो रिकॉर्ट कर चुके हैं सबस्क्राइब मैं बता दू यह एक वीडियो एडिटिंग सॉप्टर है जिसमें आपको रिकॉर्डिंग के फैसलेटी मिलती है जो बहुत अच्छी में एक वीट्स कर सकते हैं अगर आप को पता हो मैं क्या कहना चा रहा हूं थल्लाइप here यहन थैटियोन आपको कुछ इस तरीके से इसका इंडेशन मिले गा यहाँ पेश्लाइट डाइस स्लाइट hen Erло कुछ यहां पे difficult देखने में लग रहा हो लेकिन यह बहुत easy interference का भी है simple आपको यहां पे plus पे जाकर के आपको एक name देना पड़ेगा अपने recording screen के लिए next उसी की side में जाकर के आपको plus पे जाकर के display capture पे आपको जाना पड़ेगा और यहां पे वो दोनों चीज़ प्लेस हो जाए है और यहां से आप अपना audio level manage कर सकते है desktop का mic का और फिर last में यहां पे आपको option मिल जाता है second पे start recording और यहां से आप start streaming भी कर सकते हैं यह बहुत अच्छा free open broadcast studio यहां से आप हाई लेवल के gaming भी रिकॉर्ड कर सकते हैं मैं आपको फिर बता दो फ्रेंस यह फ्री सॉफ्टेर आपको online यह के official website पर आपको free download का option मिल जाएगा और install बहुत easy से हो जाता है यह नेक्स यहां पे easy interference के साथ हाई quality video को रिकॉर्ड करने के लिए यहां पे software आता है बैंडी कैम से आप देख सकते हैं बैंडी कैम का यहां पे यह आइकन है सिंप्ली के उपर क्लिक करें और आपको यहां पे कुछ इस तरीके से आपको interference मिलेगा यह बहुत ही easy interference है और software के मुकाबले आपको यहां पे simply आप left corner पे जाना है और यहां पे इस arrow पे क्लिक करना है आपको particular अगर selected area को रिकॉर्ड करना है तो आप first option कर सकते है second option पे आपको rectangle on screen का option मिलता है अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो आपको different types के pixel record करने का option मिलता है आप यहां से select कर सकते है next आपके पास option आता है full screen का आप full screen पे जा करके अपनी पूरी PC की screen record कर सकते है इस option पे आपको around mouse का option मिलता है जिसमें आपको जा करके अगर किसी particular pixel पे आपको mouse के इर्दिगेर्द record करना है तो आपको यहां पे different type के dimensions है आप यहां से जा करके around mouse पे आप record कर सकते हैं simply आपको select करने के बाद आपको simply यहां पे इस red icon के उपर click करना होगा recording के लिए और अभी मैं इसी recorder से record भी कर रहा हूं इस screen को अगर आप clarity अगर पहले की recording और इस recording में अगर आप difference देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं जो भी software at a time मैंने आपको बताया है मैंने उसी software से उसको record किया है record करने के बाद आपको simply इसके उपर click करके stop कर दिना है और record करने के बाद आपको यहां वीडियो सेक्शन में जाना है और आपको यहां पर मिल जागा कहां destination पर आपकी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है और कितनी file की वो रिकॉर्ड हो चुकी है यहां पे स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं सच्की वीडियो मैं आपको इस वीडियो करें कर दीजँगों जैसे आपको मीरि नए वीडियो की डोड़िशन मिलती रहेगी मैं इसी तरह के वीडियो आपके पास लД रहता हूं तहो하स की वीडियो में इतना ही थैंकी except